केंद्री काबिनिट की मीटिंग में बड़ा फैसला लिया गया है जिसके अंतरकत गंडा खरीद की कीमत में करीब 8 प्रतिशत का एजाफा हुआ है अभी गंडे की खरीद कीमत 315 रुपे प्रती क्विंटल है जो अब 340 रुपे प्रती क्विंटल हो जाएगी कुल 25 रुपे का इजाफा किया गया है केंद्री बंत्री अनुराक ठाकुर ने कहा कि 2024 से पहले किसानों का खात के लिए सरकों पर उतरना पड़ता था उस समय उन्हें गंडे की भी सही कीमत नहीं मिलती थी लेकिन प्रधान मंत्री नरिंडर मूदी के नेत्रित्व में किसानों को फसले का सही मूले दिया जा रहा है उन्होंने कहा किसानों को बढ़ती हुई कीमत का लाब आगामी गन्ना सीजन एक अक्टूबर 2024 से 30 सितंबर 2025 के अफ़दी से मिलेगा दुनिया भर में जो खाद के दाम बढ़े हमने उसके बागजुत किसानों पर खाद के दाम नहीं बढ़ने दिये यूरिया के दाम नहीं बढ़ने दिये तीन लाक क्रोड पे तक की सफ़ड़ी भारत सरकार ने दी लगातार पिछले तीन वर्षों में काम किया नैनो यूरिया को हम लेकर आए और यही नहीं मैं एक बात तो आज मैं जुरू कहना चाहता हूँ यू पिए के दस साल में गेहूं धान दलहन तिलहन इन पर साड़े पांच लाक करोड प्या MSP की खीद पर खर्ट किया मोधी सरकार ने 18,49,000 क्रोड खर्च किया है जो साड़े तीन गुना से जाता है कहां साड़े पांच लाग क्रोड कहां 18,49,000 क्रोड और अगर मैं आपको दल्हन की उधारन दूँ तो 1936 क्रोड प्या कॉंग्रिस ने खर्च किया UPA की सरकार ने मोधी सरकार ने 55,000 क्रोड से जादा खर्च किया तिलन में उने 11,000 क्रोड के लगबा खर्च किया उने 33, 35,000 क्रोड से जादा खर्च किया गेहूं पर उन्हें 2,80,000 क्रोड खर्च किया उने 12,41,000 क्रोड से जादा खर्च किया और यही नहीं अगर आप आंकडे देखेंगे PM किसान सम्मान निदी कॉंग्रेस के समय ना किसान का सम्मान था ना निदी थी ये मोधी सरकारे जिसने 2,80,000 क्रोड प्या 12 क्रोड किसानों के खाते में डाला है और उनके समय किसानों को मुआफ़ा नहीं मिलता था हमारे समय एक लाख चववन हजार क्रोड प्या मुआफ़ा परदानमंत्री फसर बिमा योजना के अंदर गत मिला उनके समय बैंकों से पैसा नहीं किसान को मिलता था 13-14 में सन 2013-14 में 7,30,000 क्रोड प्या मिला हमने 2020-21 में हमने कितना पैसा बीस लाख क्रोड से ज़्यादा किसान को दिया यह हमारा कर्तव्य था किसानों के प्रति मोदी जी ने तबी तो क्रिशी हमें किसान कल्यान मंत्राले नाम रखा एक एक कदम देखियो उस दिशा में 15,511 क्रोड प्या हमने खर्च किया प्रधानमत्री सिंचाई योजना के अंतरकत